गुट मॉनिंग एवरिबन आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही बड़े और महतुपूर्ण विशय के उपर जो के रिलेटेड है हमारा इंटरनेशनल एशू से इसलिए आज का जो एडिटोरियल है वो अस्किप करने लाइक नहीं है क्योंकि इंटरनेशनल प्याधायत है और आपको पता है कि अगर ऐसे एडिटोरियल आते हैं तो ना केवल आपके लिए अच्छे अच्छे वर्ट्स का उसमें कलेक्शन होता है बलकि आपके लिए एक करेंट अफियर्स का भी भंडार होता है उसमें इसलिए आपको जरूर उसे पढ़ना चाहिए तो आज के रिटोरियल में हम उसी की चर्चा करेंगे जो की अधायत है क्वाड समेलन के उपर जैसा कि आपको पता है कि रिसेंटली भारत के प्रधान मंतरी का वेजिट हुआ था अमेरिका में क्वाड समेलन में वो भाग लेने गया थे और उसके अलावे उन्होंने प्रस और चाइना में खास करके इसकी बात की जा रही क्योंकि वे लोग नहीं चाहते हैं कि हमारा जो संबंद है अमेरिका के साथ बहुत अच्छा हो ए चार महाशक्ति के साथ भारत चार महाशक्ति जिसमें भारत भी शामिल था इसकी बैठक संपन हो गई और प्रधान मंतरी वा पास तक जरूर देखना चाहिए सबसे पहले जो हम लोग बात करने जा रहे हैं टाइटल इसका है बैक इन दा गिम जैसा कि आपको पता है कि पिछले करीब दो सालों से पूरा विश्व एक महामारी के चपेट में जिसका नाम है कोरोना वाइरस इस पैंडेमिक की वज़े स अधिकांस देशों की इस्टिती ऐसी हो गई थी कि यह लोग आपस में इतने उल्जे थे अपने घर में इतने बैस थे कि दूसरों के साथ बात चित करने का टाइम नहीं था कुछ समय के लिए करीब एक दो साल की अगर इस्टिती की बात करें तो इन परसन यानि खुर होई है तो कौर्ड का समयलन आपके सामने है जिसमें इन परसन शामिल हो करके फिजिकली इस समयलन रखा गया पहले ऐसा नहीं हो रहा था इसलिए टाइटल दिया गया बैक इन दगेम यानि वापस हम लोग खेल में आ गये हैं यानि अब इस्थिती थोड़ी पहले जैसी सम में आगे कहा गया कि क्वार्ड एंड इंडिया युएस के टाइज के ऊपर टाइज का मतलब जो होता है समझ होता अग्रिमेंट उसके ऊपर एडिटोरियल अधायत होगा आगे बढ़ते हैं अब यहां पर लेखक के द्वारा क्या कहा जा रहा है इंडिया मस्ट कॉपरेट विद यू एस भारत को यू यानि उनाइटड अस्टेट्स यानि अमेरिका के साथ कॉपरेट करना चाहिए किस मूद्धे पे औन वैक्सिन के मूद्धे पे ट्रेड मतलब बेपार के मूद्धे पे और लेवरेज क्वार्ड लेवरेज का मतलब होता है टेक इस यह को आप इसको ऐशे का सकते हैं वो इसनल स्हेत्ग यानि च्ष livelihoodiliy के लिए हो भारत को यूश का कि का रहा चाहिए सपोरड करना चाहिए और कर ना चाहिए ताकि वह वैक्सिन भारत के परदहान मंत्री का नरेंदर मुदी की मीटिंग किसके साथ यूएस के प्रेसेडेंट जो है जो बाइडन अब देख के यहां पर एक ग्रेमेटिकल चीज आपको सीखने के जरुरत है जैसा कि आपको बता है कि जिसके साथ यूनाइटेड लगा हुआ रहता है UK, US, USSR जिसके साथ United Word लगा हुआ है उसके साथ हम लोग 2 लगाते हैं ठीक है? लेकिन अगर उसके साथ उसके प्रदान मंत्री या रास्ट पती का नाम आता है तो ऐसे केस में नहीं लगाते हैं इसलिए देखें Meeting with the US President नहीं लिखा हुआ है क्यों? क्योंकि यहां पर जो बाइडन आ गया उसी पकार आपको पता है कि the Prime Minister होता है पोस्ट के साथ the का यूज होता है लेकि प्राइम मिनिस्टर के साथ अगर उनका नाम दिया हुआ है तो यहां पर the Prime Minister भी लिखने के ज़रूद नहीं है तो प्राइम मिनिस्टर के साथ भी दर नहीं लगा क्योंकि इसके बाद उनका नाम आ रहा है और US के साथ भी दर नहीं लगा क्योंकि उसके बाद प्रेसिडेंट जो बाइडन का नाम आ रहा है एक ग्रामेटिकल चीज जो आपको जाननी चाहिए थी चलिए अब बात करते हैं फीसे क्या लिखा हुआ है प्राइम मिनिस्टर नरेन मोदी समिट मेटिंग विद युएस प्रेसिदेंट जो बाइडन बहाद के प्रदान मंतरी का मेटिंग जो बाइडन के साथ जो कि शिखर बारता है समीट का मतलों क्या होता है एक शिखर जो वा Quadrilateral Security Dialogue जिसको हम लोग Quad के नाम से जानते हैं Mark an important a step forward in India's engagement with the major global powers यह दर्शाता है यानि भारत के प्रदान मंतरी का अमेरिका के प्रास्टपती और व्यक्तिगत तोर पे जो भाग लियें Quad के सम्मिलन में वो यह इशारा करता है या दर्शाता है एक important a step forward एक आगे की और कदम इसका भारत का engagement with major global powers जो मुख ग्लोबल पावर हैं बैश्विक पावर से सक्तियां हैं उनके साथ इसके engagement को मार करता है as क्योंकि it six six मतलो wants to revive its economy क्योंकि यह चाहता है कि यह अपने economy को revive करे and a strategic role in aftermath of the covid-19 crisis और covid-19 crisis से उत्पन हुए परिस्थेती को क्या करे एक a strategic role अदा करते हुए उसको क्या करे फिर से उसको सही कर पाए यानि भारत जो बात किया इस सम्मेलन में वो इससे यह पता चलता है कि भारत एक आगे बढ़ करके अपने आपको इन global powers के साथ engage करना साथ चाहता है क्योंकि भारत चाहता है कि covid-19 के परणाम सरूप आप्टर महित का मतलता है परणाम तो covid-19 के crisis के परणाम सरूप जो उसकी problems हुई है economy में को जो जटका लगा है उसको चाहता है इसी का मतलब want उसको चाहता है कि revive करे एक strategic role अदा करके clear हो गया होगा at the heart of the two leaders meeting at the heart of एक phrase होता है जिसका मतलता है in the center of के बीच में यानि दो नेताओं के बीच में जो meeting हुई थी उसका जो main जो किंदर बिंदू था वो क्या था was the issue of vaccine availability यानि at the heart of the two leaders meeting यानि जो नेताओं के बीच में जो किंदर बिंदू था वो था कि vaccine की availability कैसे हो इस मुद्धे पर बाचित होई and a critical victory for Biden और यह भारत के बाइडन के लिए एक महतपूर्ण victory है मतलब बाइडन के लिए एक महतपूर्ण जीत है ऐसा क्यों कहा गया क्योंकि as it received क्योंकि जो उनकी administration है बाइडन की उसने receive किया है क्या Mr. Modi assurance यानि मोदी जो है एक assurance दिया है उनको इसलिए कहा जा रहा है कि मोदी के आश्वासन की बज़े से बाइडन administration की जीत मानी जा रही है अब क्या आश्वासन दिया आगे बढ़ते है आश्वासन ये है that as the world's largest vaccine manufacturer दुनिया के सबसे बड़े vaccine manufacturer के तौर पे इंडिया उड रेजियूम सप्लाइस टु दे ग्लोबल कोवैक्स पूल अंडर इस vaccine matter program यानि भारत के तरफ से यानि मोदी के तरफ से अश्वासन दिया गया assurance दिया गया कि भारत फिर से क्योंकि भारत वर्ल्ड का एक leading manufacturer है वैक्षिन का और largest manufacturer है इसलिए उसने क्या किया एक assurance दिया कि भारत फिर से शुरुआत करेगा अपने जितने भी जो countries हैं उसको वैक्षिन उपलब्द कराने की कोशिश करेगा एक प्रोग्राम के तहर जिसका नाम है वैक्षिन मैट्री प्रोग्राम दे ब्रेक्थ्रू केंश कमस आफटर टर्मवाइल इन द़स पेस earlier this year एक तरह का जो इसमें ब्रेक्थ्रू का मतले होता है कोई नई चीजों का आजाना इसमें कब आया जब एक टर्मवाइल उथल उथल मचा हुआ था इस छेतर में अर्लियर दिस 1971 शाल के शुरूवाती में उथल उथल मचा हुगा था उस समय भारत को क्या कर न पड़ा कि लिए इंडिया हांटर्टवकॉट्स उस समय भारत को एक्सपोड को रोकना पड़ा था आपको याद होगा कि जब भारत में वैक्शनेशन का प्रोग्राम चर रहा था तो हेजिटेंसी थी कई लोगों में और वैक्शन की जो रपतार थी बहुत धीमी थी लेकिन हमारे पास उपलबलता ज्यादा थी इसलिए प्रधान मंत्री नरे नमोदी के पहल पे एक कई देशों में सप्लाई कर रहे थे ताकि जो देश चाहते हैं वैक्शन की उपलबलता वो आसानी से प्राप्त कर सके तो उस समय भारत ने एक प्रोग्राम लॉंच किया था जिसके अंतरगत दूसरे देशों को सप्लाई की जा रही थी फ्री ओप कॉस्ट वैक्शन को जिसको मैंत्री प्रोग्राम भी कहा जा रहा था लेकिन साल के शुरुआत में हुआ क्या कि हमारा देश खुद संकट में घिर गया कोविट-19 के जिसकी वज़े से इस टर्मॉयल को देखते हुए यहां के लोगों ने आरोप लगाया कि हमारे देश में ही वैक्शन उपलब नहीं है और यह दूसरे देशों को बाट रहे है उसी बात के चर्चा यहां पर की गई है कि जब टर्मॉयल आया था साल के शुरुआत में तो भारत ने एक स्पोर्ट को रोक दिया था क्यों रोक दिया था क्योंकि इडवास फेसिंग क्रिटिसिज्म इसकी आलोचना हो रही थी for domestic supply bottlenecks क्योंकि आलोचना इस लिए हो रही थ क्योंकि जो घरेलू supply है उसमें बाधा बॉटलनेक्स का मतलता बाधाय उत्पन हो रही थी as it contended with the devastating second wave of COVID-19 तो कि हमारा देश devastating मतलब होता है पुरी तरह से छत बिछत कर देने वाला भ्यंकर second wave of COVID-19 से contended था मतलब जूज रहा था उससमें एक कहना यह चाह रहा है कि भारत त इसके ता दूसरे देशों को यह लब्द करवा रहा था लेकिन बीच में हॉल्ट करना पड़ा रोकना पड़ा क्योंकि हमारा देश खुद COVID-19 के second wave से जूज रहा था around the same time उसी समय the US also invoked its defense production और उसी समय US ने भी invoke मतलब होता है लाउ कर दिना यानि US ने भी invoke कर दिया its defense production act यानि वहाँ पर क्या कर दिया लागू defense production act जिसमें एक कहा जाता है कि आप domestic label पे ही आप इसको manufacture करके पहुँचाईए आपको internationally आप इसका यूज नहीं कर सकते हैं या फिर इसको आप supply नहीं कर सकते हैं effectively preventing the export of raw material जिसके अंतरगत जो raw material है उस पे रोक लगा दिया गया export करने पे यानि आप इसको export नहीं कर सकते हैं for vaccine manufacture in a bid to in a bid to का मतब के परियास में तो प्रियोर्टाइज domestic production यानि घरेलू production को तबज़ो देने के लिहाज से अमेरिका ने भी जो raw materials हैं उसके export पे रोक लगा दिया किसके तहद defense production act के तहद यानि एक और भारत ने भी supply को बंद कर दिया दूसरे देशों के लिए तोकि यह खुद जूज रहा था वहीं अमेरिका ने भी ऐसा ही किया जो भी manufacturer के लिए ज़रूरत है मैनुफैक्टर करने के लिए जो चीजों की ज़रूरत है उस पे रोग लगा दिया एक्सपोर्ट पर विद बोद कंड़ीज नाव मुविंग फरवार्ड ऑन देर डोमेस्टिक वैक्षिनेशन प्रोग्राम अब दोनों देश हैं जो घरेलू अस्तर पर देखें तो बहुत अगे डोमेस्टिक वैक्षिनेशन प्रोग्राम को आगे बढ़ा रहे हैं याल्बेट मतलब हला की विद यूएस स्टील स्ट्रॉग्लिंग तो अवकम वैक्षिन हैजित्रेंसी इन से इन सटेंस्टेंस अनला की यूवेस में अभी भी वैक्षिन को लेकर कि हिच की चाहट है कुछ राजियों में, hesitancy मतलब हुजिच की चाहट, the summit provided them a timely opportunity to take up long pending conversation, आई इस summit में नकिवल इनकी चर्चा हुई, बलकि इसने एक opportunity परदान किया है to take up long pending conversation on trade, यानि बैपार के मुद्दे पे जो कई सालों से जो इंडिंग मुद्दे थे, उसको भी शामिल करने का एक मौका मिला इसको, defense ties यानि सुरक्षा को ले करकर जो समझोते होने थे, और कई मौके इसमें मिले हैं, quards and melon के माद्यम से, तो वैक्षिन के अलावे आप क्या opportunity मिला, एक लंबे समय से, जो conversation, trade पे नहीं हो रहा था, defense ties पे हो गया और कही, at the confluence of those two areas, confluence word का मतलब होता है, संगम, मिलन, at the confluence of those two areas was the re-affirmation by Mr. Biden that India remained a major defense partner, जो दो बाते कही गए हैं इसमें, तो trade की बात करें और defense की बात करें, तो इसमें Biden ने कहा है, कि भारत एक बहुत ही, शांदार, एक major defense partner रहा है, एक मुख्य defense partner रहा है, सुरक्षा partner रहा है, making it a key nation, that which Washington could share information, यानि भारत को एक important nation का दरजा देते हुए, उन्हों ने कहा, कि भारत एक ऐशा देश है, जिसके साथ Washington, यानि जो America could share information, जिसके साथ America information को share कर सकता है, and a standard cooperation in advanced military technologies, और ये मजबूत बना सकता है, cooperation को, सहयोग को, किस छेतर में, advanced military technologies के छेतर में, including, इसमें शामिल है, for example, उदारन के लिए, a recent project to co-developed air launched unmanned aerial vehicles, और जिसमें शामिल है, हाल-फिलाल का एक project, जिसको दोनों मिल करके बना रहे हैं, जिसमें unmanned aerial vehicles बनाए जाएंगे, जिसमें manorahid aerial vehicles बनाए जाएंगे, यानि जो ऐसे भी मान बनेंगे, जिसमें किसी वेक्टी की जरूरत नहीं होगी, pilot की जरूरत नहीं होगी, unmanned होगा, manorahid होगा, इस पे भारत और अमेरिका दोनों मिल करके काम कर भी रहे हैं, एक इसके दोरा बोला गया है, बाइडन के दोरा बोला गया है, कि बाइडन ने कहा, कि भारत एक अच्छा defense partner के तोर पे उगरा है, और जिसके साथ जो Washington का जो है, यानि अमेरिका का जो administration है, यानि वाइडन का administration है, जिसके साथ वो अपना information को share कर सकता है, और इसका example भी दिया कि हाल फिलाल में भारत और अमेरिका एक project पर काम शुरू किया है, जिसमें unmanned aerial project vehicles बनाने का काम होगा, आगे देखते हैं, यह तो बाते हो गई, vaccine की बात हो गई, एक जो है सुरक्छा की बात हो गई, यहाँ पे बैपार की बात हो गई, अब आगे क्या ग्लोबल है, बैश्विक जो concern है, जो चिंताएं हैं, जिसमें शामिल है, pandemic, एक ongoing pandemic, जो अभी pandemic चल रहा है, उसको ongoing pandemic है, दूसरा climate change, जो हमेशा से रहा है, technology, cooperation, technology के मावले में जो cooperation की बात है, यह सारे global मुद्दे हैं, supply chains and security भी है, यहना कैसे supply चीज़ों करें, उसकी जो स्रि security सुरक्षा की बात हो रहे हैं, क्योंकि अभी Afghanistan का मुद्दा अभी hot topic बना हुआ है, and preventing a free and open Indo-Pacific are, were the themes that came up at the quiet gathering, यानि जो मुद्दे vaccination के थे, दूसरे हो गए सुरक्षा की, तिसरे बात जो हो गई, जो पैपार की, उसके अलावे जो global मुद्दे थे, उसमें था climate change को लेकर करके, pandemic को लेकर के, technological cooperation को लेकर के, supply chains and security की बात हुई, यह सारे मुद्दे थे, इस बार के, quiet gathering में, following on the hills of, follow on the hills of एक phrase होता है, जिसका मतलब होता है, कि following closely after, उसके बाद, उसके just after, यहीं, following on the hills of the first virtual summit of four leaders in March 2021, यहीं, 2021 के मार्च में, चार जो leader है, यहीं क्वार्ड के जो leaders है, जिसमें, शामिल है, चार देश, आपको पता होगा, क्वार्ड देश का नाम, जिसमें, US है, इंडिया है, जपान है, और अस्ट्रेलिया है, थोड़ी से अगर, additional information आपको चाहिए तो क्वार्ड जो है, इसकी establishment 2007 में होई थी, इंडो पैसिफिक रीजन में है, और इसकी जो अगर बात करें, तो इसमें चार देश है, इंडिया, जापान, अस्ट्रेलिया और US, फाइन, इसलिए इसको क्वार्ड बोला जाते है, क्वार्ड लेटरल से बना है, क्वार्ड, तो हम लोग बात कर रहे थे, क्वार्ड के जो लीडर्स थे, 2021 में मिले थे, आपस में मिले, मिले नहीं, वर्चुल बातचीत हुई, वर्चुल समीर था हो, और उसके जस्ट बार, ऑन दे हिल सॉप मतलब उसके बाद इस बार मीटिंग हो रही है, इस मीटिंग ब्यूल्ट इंडिया लिखा हुए, इंडिया, दे यूएस, अस्ट्रेलिया, एं जपान, टु इंसोर दे इंडो पैस्पिक रिजन फ्री फ्री फ्रॉम कोर्शन एंड डिस्प्यूट्स, तो हजार मार्च की मीटिंग के बाद जो एं मीटिंग होई ही, उसमें एप डिसाइड किया गय इसको फ्री होने के जरूवत है, उसको सॉल्व करने के जरूवत है in accordance with international law, यानि जो international law है, अंतरास्टी एक कानून है, उसके तहत इसको सॉल्व करने के जरूवत है, जबकि भारत ने अपने आपको अलग करने का सोचा है, एक क्वार्ड एनौन्स किया गया हाल फिलाल में, जिसमें अस्ट्रेलिया हैं, यूके हैं और यूएस हैं, इसलिए इसका नाम है A-U-K-I-U-S, पार्टनर्शिप से अपने आपको डिसोसीएट कर लिया है, दूर रखने की बात कर रहा है, इस बात में थोड़ा डाउट है कि ना कि बराभर डाउट है कर लो, थोड़ा डाउट है, कि जो इन लोगों के बीच में, एक तरह का जो कॉपरेशन हुआ है या फिर एक नया तरह का ELISE कहलो बनाया है अस्ट्रेलिया, UK और US के बीच में जिसके अंतरगर सब्मेरियंस वगेरा बनाने की बात हो और एक फ्रेमवर्ग बनाया गया है इसका जो positive implications मिलेगा implications का मतलब होता है इसका फायदा पहुचेगा भविस में इंडिया का strategic calculus पर regarding Indo-Pacific region यानि जो इन दोनों के बीच में इन तीनों के बीच में जो बात होगी या तीनों के लिए जो भी प्रोग्राम से उसका फायदा भारत को भी मिलेगा यह कहना चाहरा है अगर हम लोग निव डेली के टेस्टी कोण से देखें health concerns and economic revival remain at the very apex of the policy agenda यानि क्वाड का तो अपना मुद्धा था ही लेकिन भारत की अगर बात करें तो भारत का जो मेन मुद्धा था उस पर चिंता थी भारत की वो health concern थी और economic revival यानि जो economy हमारा देश का यानि जो अर्थ विवस्ता है उसको revive कैसे किया जाए और अपेक्स का मतलों होता है सबसे बड़ा मुद्धा था यानि उपरी जो मुद्धे की बात करें वो था भारत के policy में या फिर कहलो इसका जो मेन एजेंडा था कि health concerns को कैसे दूर करें और कैसे हम दोग economically revive हो पाएं भारत के लिए यह समय है कि वो अपनी cooperative initiative यानि इतरह से कहलो कि सहभागिता की जो भावना है वो यूएस के साथ और गहरा कर ले यानि जितना आपका संबंध यूएस के साथ गहरा होगा उतना ही अभी फैदा होगा किस मामले को ले करके regarding यूएस regarding vaccines and trade and continue engaging vigorously with a card for regional stability जो कि बात शुरू में कहे गई थी कि भारत को अभी यूएस को cooperate करना चाहिए और उसके relations उसके साथ deep करना चाहिए किस मुद्दे को ले करके vaccines को मुद्दे को ले करके trade को मुद्दे को ले करके और अपने आपको vigorously का मतलब होता है प्रभावी तरीके से या कहलो की एक जोरदार धंग से जोरदार धंग से quad के जो original stability के लिए अपने आपको उसके साथ cooperate करने के ज़रूआता है सिंपल तरीके से अगर समझें तो भारत को अभी चाहिए कि जितना हो सके US के साथ साथ quad के साथ वो अच्छा इस्तिती बनाए रखे that is the optimal strategy optimal का मतलब the most important कहलो most favorable कहलो तो optimal का मतलब होता है most favorable तो यह जो है most favorable strategy होगा रणनीती होगी किसके लिए to navigate the uncertain global ecosystem उस ecosystem की बात कर रहा है जो कि मुश्किल है भी पता लगाना कि अभी कहां क्या हो जाएगा that is now finds itself in जो कि भारत भी उसमें अपने आपको पाता है अभी जो global इस्तिती है वो बहुत ही उतल पुतल भरा हुआ हुआ है कब क्या होगा कोई नहीं जानता है ऐसी इस्तिती में भारत की जो जिम्यवारी बनती है कोशिश होने चाहिए कि यूएस के साथ मिल जूर करकर रहे है साथ ही जो quad में बात कही गई उसका भी cooperation को प्राप्त करे तब ही भारत अपनी economy को साथ साथ जो समस्याएं है health concerns को लेकर के उसको भी tackle कर सकता है साथ ही जो पडोसी देश है जो इसका दुश्मन है जैसे पाकिस्तान और चाइना उसको भी सबग सिखा सकता है क्योंकि अमेरिका अभी फिलहाल इन दोनों देश्ट के खिलाफ है जिसका फायदा भारत को हो सकता है that's all for today see you in the next video do watch the video and remember the vocabs given in this